हेलो गाईस आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो मारा इंफिनिक स्मार्ट सेवन एचडी फोन है तो इंफिनिक स्मार्ट सेवन एचडी फोन की सेटिंग्स पे जाकर जो मारे फोन में नोटिफिकेशन स्लाइट है तो notification slide को आप कैसे enable कर सकते हैं Infinix smart 7 HD phone की settings पे जाकर तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि notification slide को enable कैसे कर सकते हैं Infinix smart 7 HD phone में तो वीडियो start करने से पहले मुआरे चैनल को like करें subscribe करें और साथ में bell icon दबाने ना भूलें तो वीडियो start कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं जो phone के icons हैं इस तरीक güub हो रहे हैं तो आपको swipe करना है Swipe करते हैं ब्लाइकन से open हो जाएंगे फिर आपको settings पे जाना है और क्लिक करते है phone की settings पे उपन हो जाएगे तो जो मारे phone में options आता है कैसे आप phone की setting पे जाकर back करना है फॉन आइकन पर जाना है, फॉन आइकन सेटिंग्स पर जाकर नोटिफिकेशन स्लाइट को एनेबल कैसे कर सकते हैं तो सिंपली यह आइकन शोर हैं तो आपको सेटिंग्स को उपन कर लेना है तो आपकी फॉन आइकन सेटिंग्स से उपन हो जाएगी तो आप देख सकते हैंगी आपके पास यह options आ गया है जहांसे इसको आपको on कर देना है flash for calls को तो flash for calls के जरी आप notification slide को enable कर सकते हैं और जो भी आपकी notifications आपके phone में आता है हमारे phone में आता जैसे तो इस वो हमारी phone की flashlight है हमारे phone में response कर देगी यानि यूज फ्लैश लाइट सेंसर अटोमेटिकली आउन हो जाएगा तो इस तरह से आप notification slide को enable कर सकते हैं और इसका तो इस तरह से notification slide को enable कर सकते हैं इंफिनिक smart 7 HD phone में तो आपको वीडियो चलेए तो like and subscribe करें थैंक यू वीडियो चलेए तो like and subscribe करें थैंक यू वीडियो चलेए तो